हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का P2P bhavy gyan channel में। दोस्तों, आज हम gudhal ke bare mein आपसे बात करेंगे। gudhal बहुत ही रंग बिरंगे फूलों वाला एवं अच्छी पत्तियों वाला होता है। यह देखने में दोस्तों बहुत ही सुंदर लगता है। यह गार्डन एवं गमले दोनों में ही ग्रो किया जा सकता है। अगर इसको छोटा मेंटेन करते हैं तो इसको गमले में ग्रो कर सकते हैं, नहीं तो गार्डन में यह बहुत ही ऊंचाई तक हो जाता है। दोस्तों, इसकी मिट्टी वेल ड्रेन होनी चाहिए। दोस्तों, अगर गमले में इसको ग्रो करते हैं तो इसमें 30% वर्मी कंपोस्ट, 10% रेत, बालू, 60% गार्डन सॉइल, 10 से 15% और 10 से 15 ग्राम बॉन्ड डस्ट नीम की खली से एंटी फंगल होता है। यह पोटास की ज़्यादा ज़रूरत होती है। दोस्तों, इसमें पोटास की ज़्यादा ज़रूरत होती है, इसलिए इसमें पोटास की अधिक मात्रा देनी चाहिए। दोस्तों, इसकी मिट्टी वेल ड्रेन होनी चाहिए। दोस्तों, इस पौधे को गर्मी बहुत पसंद होती है। यह सर्दी में डोरमेंसी में चला जाता है। दोस्तों, इसको डायरेक्ट सनलाइट में रखना चाहिए और इसमें गर्मियों में खाद देनी ज़रूरी होती है। दोस्तों, इसकी प्रूनिंग बहुत ज़रूरी होती है, इसलिए इसकी प्रूनिंग फरवरी मार्च में करनी चाहिए। इसको डायरेक्ट सनलाइट में रखना चाहिए। इसको नीम ऑयल का स्प्रे करते रहने से इसमें मिलीबग्स का खतरा नहीं होता है। दोस्तों, अगर हम इसको ही कटिंग करते हैं तो हम उन कटिंग को आसानी से ग्रो कर सकते हैं और नए प्लांट बना सकते हैं। दोस्तों, इसमें फास्फोरस देने से इसमें अच्छे फूल आते हैं। दोस्तों, इसको हम अनेक औषधीय रूप से भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, हम इसको हेयर ट्रीटमेंट में इस्तेमाल कर सकते हैं। यह हेयर कलर का काम करता है। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें एवं कमेंट्स करें। Thank you दोस्तों, बाय बाय।